हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग the suicide squad के एक और न्यू एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe कर देना और comment में बताना कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगता है। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग को दिखाते जयवान होता है उन सबको मार देता है और जो मिस मीनो होती है बोलती है कि ये तो काफ़ी अजीब मतलब काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग था, तुमने उन सबको एक सिंगल से स्टेप में कैसे मार दिया, आखिर तुम्हारा जो और भी कोई एबिलिटी होगा, स्किल होगा, वो कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बोलता है कि मुझे बस ये स्टेप आता है, सिंगल स्किल आता है। बोलती है तुम मजाक कर रहे हो है ना, तुम्हें और सारे स्किल आते होंगे। जवान बोलता है नहीं हाँ मुझे और स्किल आते हैं, मतलब कि एक होता है लाइट स्टेप, नॉर्मल स्टेप और हैवी स्टेप, मुझे तीन स्किल आते हैं। बोलती है कि क्या मतलब तुम मुझे मजाक क्यों कर रहे हो, सच सच बता तुम्हें और क्या आता है। फिर विनो जो होती मीनो जो होती बताती है कि मुझे एक बंदे के और बारे में पता है, वो भी बस एक सिंगल स्किल यूज़ करता था, जैसे कि तुम सिर्फ स्टेप यूज करते हो वैसे, लेकिन वो स्टेप नहीं वो कट यूज करता था। वो बोलता है अच्छा मतलब वो सिंगल स्किल टेक्निक यूज करता था जिसका नाम कट था, बताता है हाँ। फिर मीनू बोलती है अच्छा तुमने जो थोड़ी देर पहले अटैक किया था वो मिस कैसे हो गया? वो बोलता है वो मिस नहीं हुआ। मीनू बोलती अच्छा मिस नहीं हुआ तो फिर तुम्हारा जो अटैक था वो ऊपर जाके छत पे रूफ पे क्यों लगा था? क्या तुम अपने जो स्ट्रेंथ को इकट्ठा कर रहे थे, एडजस्ट कर रहे थे, वो हल्का फुल्का स्लिप हो गया इसलिए वो अटैक ऊपर की ओर चला गया? वो बताता नहीं ऐसी बात नहीं। जैन बताता है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हम लोग जब इस ठग्स लोग से, रॉबर्ट्स लोग से फाइट कर रहे थे तो एक बंदा था जो अपना स्टेल्थ एबिलिटी, स्टेल्थ स्किल को यूज करके ऊपर की तरफ छिपा हुआ था और हम लोग के ऊपर नज़र रख रहा था। और जैसे मुझे ये सब के बारे में पता चला तो मैंने सबसे पहले डिसाइड किया तो मैं उसे मार डालूंगा, इसलिए मैंने उसके ऊपर अटैक कर दिया और वहाँ पर जो छत थी उस छत को उड़ा दिया। मीनू बोलती है इसके लिए तुम उस बंदे को भी मार सकते थे, तुमने उस छत को क्यों उड़ाया? वो बोलता है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो मन ही मन सोच रहा था कि उन्होंने मतलब उसका जो दोस्त था उसने उसे बोला था कि किसी को अगर सामने लाना है तो उसके सामने वाली छत को उड़ा दो, वो सामने आ जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। मीनू बोलती है अच्छा तुम्हारा ये अटैक जो था इतना कूल था, इतना पावरफुल था, तो मैं उसका कोई स्पेशल नाम रख सकती हूँ? बोलता है कूल नेम क्या रखना चाहोगी बताओ। तो वो बताती है कि जैसे डार्क डिस्ट्रॉइंग पीसर या फिर असुरा इन्फिनाइट जैब। बोलता है इन सब नाम, ये सब नाम मुझे पसंद नहीं, कोई और नाम बता। बताता है कि बताती है कि हेवन डिस्ट्रॉइंग डिसोलेशन अटैक या फिर कॉमेट लंग। बताता है कि चुपचाप चलते रहो, तुम्हारे नाम में कोई भी दम नहीं है। फिर वो दोनों मीनो और जयवान जो होते हैं मार्केट में आगे चलना स्टार्ट कर देते हैं। फिर मीनो जो बोलती है बोलती है फाइनली हम लोग यहाँ पे पहुँच के, देखो इस जगह का नाम ट्विलाइट डस्क है। वो एक लोहार के घर पे मतलब दुकान शॉप पे पहुँच जाती है। बोलती है ये जो स्मिथ है, ये जो लोहार है, ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और पूरे गोरगांव जो ये कास्टल है इसके अंदर सबसे बड़ा जो स्मिथ है यही। मीनो और जयवान जैसे उस दुकान के अंदर शॉप के अंदर जाने लगते हैं, वहाँ पे एक बंदा था बोलता है कि अगर आप लोग यहाँ कस्टमर है और कोई रिक्वेस्ट करने आए मतलब कुछ बनवाने के लिए आए तो मुझे लगता है कि आप लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा क्योंकि आज का दिन काफ़ी ज़्यादा बिजी होने वाला है और हमारे जो मैनेजर है वो असिस्टेंट मैनेजर वो काफ़ी ज़्यादा बिजी हैं। उस बंदे का नाम नेविन होता है जो कि ट्विलाइट गिल्ड का एक क्राफ्टमैन होता है। मीनू उससे बोलती है अच्छा पर सारे रिजर्वेशन फुल है क्या? बोलता है हाँ, क्योंकि जो वर्कशॉप का मैनेजर वो आज एबसेंट है और यहाँ पे सिर्फ असिस्टेंट मैनेजर है और वो आज काफ़ी ज़्यादा बिजी है और उन्होंने कहा है कि उन्हें थोड़ा सा टाइम लग सकता है बाकी चीज़ों को बनाने में। वो बंदा बताता है कि हमारे जो वाइस असिस्टेंट मैनेजर हैं वो काफ़ी ज़्यादा बिजी हैं क्योंकि उन्होंने काफ़ी मेहनत करके एक sword बनाई है और अगर आप लोग को कुछ चाहिए तो तुम लोग पहले से रेडीमेड सामान खरीद सकते हो, क्योंकि अभी वो काफ़ी ज़्यादा बिजी। वहाँ पे दिखाते हो उसका जो असिस्टेंट मैनेजर वो एक sword को सामने रखता है और वहाँ पे जितने बंदे वो काफ़ी ज़्यादा खुश बोलते हैं ये sword तो एक चार सिंग वाले बीस्ट के सिंग से बना हुआ है, ये तो काफ़ी ज़्यादा शार्प है, ये कितना ज़्यादा पावरफुल होगा। असिस्टेंट मैनेजर बोलता है जो भी इसके होल में इसके मतलब कि sword में एक होल बना के उसके अंदर जेम डाल देगा उसे मैं इस तलवार को यूज करने का एक मौका भी दूंगा। सारे बंदे काफ़ी ज़्यादा खुश होते बोलते हैं मास्टर मास्टर मुझे एक चांस दो।
वहाँ पे एक और बंदा तो बोलता है मास्टर मास्टर मुझे भी रिफाइन करने दो, ये तो चार सिंग वाले बीस्ट का हॉर्न है, मुझे भी एक चांस चाहिए। वो मास्टर बोलते हैं कि ये चीज़ जो है ये हॉर्न एक फोर हॉर्न बीस्ट का है और तुम चाहते हो कि तुम इस टफ चीज़ के अंदर ऐसे ही छेद कर दोगे। मुझे ये देख के काफ़ी अच्छा लगा कि तुम लोग सबको ट्राई करना चाहते हो, लेकिन अगर तुम लोग में से कोई भी इसके अंदर वो छेद कर सकेगा तो इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो बंदा कौन है, उसे मैं एक दिन के लिए असिस्टेंट मैनेजर का टॉयलेट डिस्क डस्क के असिस्टेंट मैनेजर का पोस्ट दे दूंगा।
सारे बंदे एक एक करते ट्राई करना स्टार्ट कर देते। वो लोग बोलते हैं ये चीज़ इतना ज़्यादा सख्त क्यों है, मेरी जो हथौड़ी इसके आर पार जा ही नहीं रही है, मेरी किल इसके आर पार जा ही नहीं रही। वो लोग एक दूसरे को चांस दे दे के ट्राई करना स्टार्ट कर देते, बोलते हैं कि आखिर इस चीज़ को कोई कैसे रिफाइन कर सकता है, ये तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। वो जो असिस्टेंट मैनेजर हो तो बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम लोग का हाथ काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, तुम लोग तो इसके ऊपर एक छोटा सा डेंट भी नहीं देने वाले हो, पता नहीं तुम लोग इसके ऊपर छेद कैसे करोगे, अगर मैं तुम लोग को चांस दूँ तो मुझे लगता है तो पूरे एक दिन में भी इसके अंदर छेद नहीं कर पाओगे। वहाँ पे दिखाते जवान जो आगे की तरफ निकल जाता है और वहाँ पे एक और जो बंदा उससे बात कर रहा होता है क्राफ्टमैन, बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें चांस, मुझे भी थोड़ा सा चांस मिल जाए तो मैं उस चार सिंग वाले बीस्ट के हॉर्न को टच कर सकूँ और काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन तब तक जवान आगे की तरफ निकल जाता है, बोलता है कि रुको मुझे यहाँ पे ट्राई करना है। वो जो असिस्टेंट मैनेजर होता है वो पीछे की तरफ देखता है कि आखिर कौन है। वहाँ पे जयवान होता है, जयवान बोलता है लेट मी ट्राई। सारे बंदे जयवान को देख के काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं, बोलते हैं ये एक ट्रैवलिंग क्राफ्टमैन लगता है, मुझे लगता है इसने जब भी देखा होगा कि ये चार सिंग वाले बीस्ट का सिंग है तो ये ट्राई करना चाहता होगा। लेकिन जो असिस्टेंट मैनेजर होता है बोलता है कि मुझे नहीं पता कि तुम कहाँ से आए और कौन से वर्कशॉप में काम करते हो, लेकिन ये चीज़ बाकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और अगर तुम्हें लगता है कि तुम अपने किसी भी चीज़ से इसे में छेद कर सकते हो तो तुम ऐसा नहीं कर सकोगे। लेकिन जयवान अपना उंगली उठाता बोलता है क्या मैं यहाँ पे छेद कर सकता हूँ, मतलब इस चीज़ पे यहाँ पे छेद करूँ। बोलता है कि इन सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरे जो स्टूडेंट थे वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे, वो लोग जब इसके ऊपर छेद नहीं कर पाए तो तुम इसके ऊपर क्या ही कर पाओगे, ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, इसलिए मुझे भी लगता है कि तुम फेल हो जाओगे। लेकिन जवान अपनी उंगली काफ़ी रफ्तार से मतलब एक ही उंगली को उसके ऊपर मारता है, जिसके बाद वहाँ पे एक जोरदार ब्लास्ट होता है, सारे भी जो भी वहाँ पे बंदे होते हैं वो पीछे की तरफ हट जाते हैं। उसके बाद जो असिस्टेंट मैनेजर होता है वो जैसे ही सामने की तरफ देखता है तो वो देखता है तो जयवान ने उसको उसके आर पार अपनी उंगली को घुसा दिया होता है, मतलब अपनी एक ही उंगली के ऊपर छेद कर दिया होता है और उसको अपनी उंगली में घुमाना स्टार्ट कर देता है, हाथ पे घुमाना स्टार्ट कर देता है। बोलता है कि चूंकि मैंने इसके अंदर छेद कर दिया तो एक दिन के लिए मैं इस वर्कशॉप का असिस्टेंट मैनेजर हूँ और तुम सब मेरे अंडर काम करोगे। और वहाँ पे वो घुमाते घुमाते दिखाते वो जो हॉर्न होता है, सिंग होता है, उसके ऊपर क्रैक पड़ना स्टार्ट हो जाता है और साथ ही वो टूट जाता है। ये देख के वो मैनेजर भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, बंदे भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। वो मॉन्स्टर बंदा जो होता है वो चिल्लाना स्टार्ट करता है, बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने इस कुछ चीज़ को तोड़ डाला, तुमने इस इतनी पावरफुल एक स्पेल sword बनाने वाला था मैं, इसको डैगर बनाने वाला था, इसको तुमने तोड़ दिया, मैं आज तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। तुम्हें पता भी था कि ये इतना ज़्यादा महंगा था, इसको मेहनत मतलब इसको कितनी मेहनत लगी थी मुझे पाने में। भगवान बोलता है तुम इतना ज़्यादा चिल्ला क्यों रहे हो, मैंने तो इतना आराम से किया कि अब टूट गया तो इसकी मतलब की गलती थी ना, ये इतना कमज़ोर कमज़ोर था। मिस लड़की और वो जो वर्कशॉप का एक और बंदा था वो दोनों शौक हो जाते, बोलते आखिर इसने आराम, इसे आराम कहते हैं तो फिर अगर ये जोर से मारता तो क्या ही होता। लेकिन जयवान बोलता है अच्छा ठीक है, मुझे लगता है कि इसे तोड़ना काफ़ी ज़्यादा आसान था, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि तुम सब इसे कुछ ज़्यादा ही एनी मतलब कि महंगे में ले रहे हो। चलो ठीक है, अगर तुम लोग को ऐसा लगता है कि मैंने इसे जानबूझ के तोड़ा है तो उसके लिए मैं सॉरी कहता। बोलता है जो असिस्टेंट मैनेजर बोलता है कि क्या तुम्हें लगता है कि तुम सॉरी कहोगे और हम लोग तुम्हें यहाँ पे छोड़ देंगे। ये एक फोर हॉर्न बीस्ट का सिंग था और इसकी कीमत तुम क्या जानोगे, तुम्हें क्या पता ये कितना ज़्यादा महंगा होगा। और वो जयवान को गले से पकड़ के उठा लेता, बोलता है कि अब मैं इस टूटे हुए हॉर्न को लेके कहाँ जाऊँगा, अब जो मुझे यूनिवर्सल सेट ने इसे सेक्टर ने इसको दिया था मुझे, अब मैं उन सबको क्या जवाब दूंगा। जयवान बोलता है कि मैं इन सब के बदले में आपको रिपे कर दूंगा।
वो असिस्टेंट मैनेजर बोलता है कि मैं क्या तुम जैसे भिखारी के बातों पर विश्वास करूँगा कि तुम लोग के पास कोई ऐसा चीज़ होगा जो तुम मुझे दे के उस हॉर्न का रिपे कर दोगे, यानी कि बदला चुका दोगे। जवान जो था अपने पैकेट में उस बैग में हाथ डालता, बोलता कि अगर मैं तुम्हें ये दे दूँ तो उसके सामने एक और सिंग कर देता और बताता ये एक चीज़ है जो कि मैंने किसी पांच सिंग वाले बीस्ट के मतलब सर पे से कबाड़ा था। उसे देख के वहाँ पे जितने भी बंदे होते काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता, बोलते ये तो एक पांच सिंग वाले बीस्ट का सिंग है। बोलते हैं हाँ ये ऐसी बात है। वो बताता है जो वहाँ का असिस्टेंट मैनेजर वो बताता है ये द हॉर्न ऑफ गार्नेक है, द हॉर्न ऑफ गार्नेक काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है। तो बोलता है कि क्या तुम ये रख सकते हो क्योंकि मेरे पास चार सिंग वाले बीस्ट का कोई भी सिंग नहीं है, तो तुम ये रख सकते हो। बोलता है हाँ क्यों नहीं, इसे मैं काफ़ी आराम से रख सकता हूँ। जेन्युइन जयवान जो होता बोलता है कि ये तो काफ़ी अच्छी बात है, चलो ठीक है, क्या मैं अब तुम्हारे इस दुकान को वर्कशॉप को यूज कर सकता हूँ क्या, क्यों मैं तुम्हारे कस्टमर भी तो हूँ। वो उसकी तरफ देखता बोलता है ठीक है। साथ ही वो अपने सारे बंदे को बोलता है चुपचाप दरवाजे को बंद कर दो। वहाँ पे जितने भी बंदे होते बोलते हैं यस सर हम लोग दरवाजे को बंद कर देते। वो बोलता है कि तुम मेरे साथ पीछे पीछे आ जाओ, और वो जयवान को लेकर अपने साथ उस शॉप के अंदर चला जाता है। ये देख के मीनू काफ़ी ज़्यादा खुश होती बोलती है कि यहाँ पे लगता है कि जो भी चीज़ें हो रही थी वो सब काफ़ी आराम से अब निपटने वाली है और मुझे किसी से फाइट नहीं करनी पड़ेगी। उस वर्कशॉप के बाहर दरवाजे मेन गेट पे क्लोज का सिंबल लगा दिया जाता है, यानी कि उस वर्कशॉप को क्लोज कर दिया जाता है। साथ ही वो असिस्टेंट मैनेजर बोलता है कि ये जगह यानी टॉयलेट डस्क जो है वो इस पूरे गॉर्गन का सबसे बड़ा वर्कशॉप माना जाता है, और इस वजह से चूँकि तुम आज के लिए एक दिन के लिए यहाँ के असिस्टेंट मैनेजर हो तो तुम जो चाहो उसे यूज कर सकते हो और जो चाहो यहाँ के लोगों से वो काम करवा सकते हो। चिनवान बोलता है इसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया,
फिर वो जो होता है असिस्टेंट मैनेजर बोलता है कि लेकिन तुमने ये गैरनिक हॉर्न सिंह कहाँ से ढूंढा? बोलता है कि मैंने इसे खुद से मार के इससे छीन लिया है। बोलता है क्या तुमने मतलब क्या तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी बात पे विश्वास कर लूँगा कि तुमने एक पाँच सिंह वाले बीस्ट को अपने हाथों से मार डाला? बोलता है कि हाँ मैंने उस चीज़ से खुद फाइट की और अपने हाथों से उसका सिंग कबाड़ के तुम्हारे पास ले आया हूँ। वो मन ही मन सोच रहा होता है, जो असिस्टेंट मैनेजर होता है वो मन ही मन सोच रहा होता है कि आखिर ये बंदा खुद से मुझे पाँच सिंग वाला हॉर्न कैसे दे सकता है, हो सकता है इसने खुद में उसे मारा होगा। चलो फिर जयवान बोलता है चलो फिर ठीक है, तुम मेरी मदद कर सकते हो ना, क्योंकि इस शॉप का मैं थोड़ी देर के लिए ही लेकिन असिस्टेंट मैनेजर तो हूँ। फिर उस बुढ़े इंसान से बोलता है कि चलो ठीक है, तुम मेरे लिए एक हथियार वेपन बना के दोगे, क्योंकि मैंने आज से पहले कभी वेपन नहीं बनाया, जितने भी वेपन बनाए सारे के सारे बने हुए वेपन को बस रिपेयर किया। वो बंदा बोलता है क्या तुम इस सिंग से एक हथियार बनाना चाहते हो, क्या तुम्हें लगता है कि इस गार्निक हॉर्न को यूज करना इतना ज़्यादा आसान होने वाला है? जयवान अपनी जो ब्लू फ्लेमिंग sword होता है उसके सामने करते हुए बोलता है ये कैसी रहेगी? वो बोलता है ये sword तो काफ़ी अच्छी, ये sword ये sword तो आइस ड्रैगन sword का एक डुप्लीकेट जैसा लग रहा है, लेकिन ये डुप्लीकेट नहीं है, बिल्कुल ओरिजिनल है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये जितना सुंदर है उतना अच्छा काम कर सकता है। साथ ही वो जयवान से बोलता है कि चूँकि तुम गार्निक के हॉर्न को यूज करना चाहते हो, सिंग को यूज करना चाहते हो, तो मुझे लगता है कि तुम्हें इसी sword को और ज़्यादा इम्प्रूव इम्प्रोवाइज़ करना चाहिए और उस गार्निक हॉर्न को यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो जो है काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। लेकिन तभी उसके हाथ से वो जो बीस्ट होता है, वो जो ब्लू फ्लेमिंग sword होता है वो छूट जाता है और वो sword उस सिंग को यानी कि फिफ्थ हॉर्न वाले बीस्ट के सिंग को खा जाता है। ये देख के वो बंदा काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, बोलता है तो आखिरकार ये एक स्पिरिट वेपन था, है ना। वो मन ही मन सोच रहा होता है कि एक स्पिरिट वेपन जिसकी एनर्जी को मैं सेंस नहीं कर पाया वो निकला और मेरे सामने एक पांच सिंग वाले बीस्ट के सिंग को खा गया। ये ये तलवार तो काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व होने वाला है। साथ ही वहाँ पे दिखाते हैं वो तलवार जो था इवॉल्व होने स्टार्ट कर देता है, यानी कि और अपने नेक्स्ट लेवल पे पहुँचना स्टार्ट कर देता है। बताता है कि जिस हिसाब से इसकी शेप जो चेंज हो रही है, मुझे लगता है यह एक ग्रेट एवोल्यूशन होने वाला है और एक बार इसकी एवोल्यूशन कंप्लीट हो गई तो इस sword को हमें न्यू नेम देना पड़ेगा। बोलता है क्या न्यू नेम? बोलता है हाँ, चूँकि एक sword है जिसके अंदर स्पिरिट है इसलिए इसको स्पिरिट sword का स्पिरिट वेपन कहा जाता है। अगर एक बार ये एवोल्यूशन में चला गया तो इसके बाद इसका जो ओरिजिनल नेम था वो खत्म हो जाएगा और इसको हम लोग को न्यू नेम देना पड़ेगा। लेकिन मेन प्रॉब्लम ये नहीं है कि हम लोग को इसको न्यू नेम देना पड़ेगा, मेन प्रॉब्लम ये है कि हम लोग के पास वो पाँच सिंग वाले बीस्ट का हॉर्न नहीं रहा। ये सुनने के बाद जैन बोलता है हाँ ये तो सही बात है, लेकिन फिर वो अपने उस स्पिरिट बीस्ट को बोलता है कि अगर तुम इसी तरह बिना परमिशन के सारी चीज़ों को खाते रहे तो मैं तुम्हारा नाम पिगी sword रख दूंगा। बोलता है ठीक है, मैं आगे से कुछ भी नहीं खाऊंगा। उसके बाद वो फिर से उसके पास एक और सिंग रख देता है। ये देखने के बाद वो बंदा और ज़्यादा शौक बोलता है कैसे, पहले तो मुझे लगा था कि तुम्हारे पास एक ही सिंग होगा, लेकिन फिर वो जयवान बोलता है नहीं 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 ऐसी बात नहीं है, असल में वो जो पाँच सिंग वाला बीस्ट था उसके तो पाँच सिंग थे ना, तो मैंने पाँचों सिंग को कबाड़ दिया है। ये सुनने के बाद वो बंदा और ज़्यादा शौक हो जाता है, बोलता है कि मैं तो बिना मतलब में इतना टेंशन ले रहा था, इसके पास तो पाँच पाँच सिंग है, वो भी पांच सींग वाले बीस्ट के पांच सींग, ये तो काफ़ी ज़्यादा रेयर होने वाला है। वो बोलता है चलो ठीक है मैं तुम्हें असिस्ट कर सकता हूँ असिस्टेंट मैनेजर, क्योंकि आप एक दिन के लिए यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर के रूप में हो। बोलता है चलो ठीक है, सबसे पहले मुझे बताओ कि आखिर तुम इन सब चीज़ों को रिफाइन कैसे करते हो। बोलता है अच्छा ठीक है, तो वो बताता है कि सबसे पहले आपको एक इसके लिए एक कोई भी शेप चुनना होगा जो शेप इसको देना चाहते हो। जैवन बोलता है अच्छा ठीक है चलो इन सबको तुम मेरे ऊपर छोड़ दो। बोलता है कि हाँ ठीक है। फिर वो बोलता है कि चलो अगर ऐसी बात है तुम शेप को चुन सकते हो तो आखिर मैं तुम्हें दिखाने वाला हूँ कि मेरा स्किल क्या है, मैं उसे ऐसे ही the master of craftsman of down क्यों कहा जाता है। और इसी के साथ हमारा जो एपिसोड था इस एपिसोड को यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.